तो आज की वीडियो काफी ज्यादा खतरनाक होने वाली है भाई, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा automatic data entry kaise karte hai. तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, लेकिन अभी आप पहले डेमो देखो। तो सबसे पहले मैं एम्प्लॉय नेम में यहां पर लिखता हूं नेम, तो मैं यहां पर लिखता हूं रोहित। उसके बाद में आगे आते हैं, यहां पर फोन नंबर में लिखते हैं हम फोन नंबर, तो मैं यहां पर 88180 लिखता हूं। आगे आते हैं, यहां पर लिखते हैं ईमेल आईडी, और ईमेल आईडी में मैं यहां पर लिख देता हूं रोहित एट वन टू थ्री। आगे आते हैं, यहां पर देखो मेल फीमेल पूछ रहा है, तो यहां से आपको मेल फीमेल सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आते हैं डिपार्टमेंट वाले ऑप्शन पर, तो सिंपली मैं यहां पर क्लिक करूंगा और यहां से मुझे डिपार्टमेंट क्या है उसका वो करना है सिलेक्ट। तो मैंने कर लिया यहां पर मैनेजर। उसके बाद में पूछ रहा है एड्रेस, तो यहां पर लिख देता हूं मैं India, I N D I A. तो अभी देखो भाई, जैसे ही मैं बाहर क्लिक करूंगा यहां पर ऑटोमेटिक जो हमारा सेव का बटन है वो इनेबल हो जाएगा। तो मैं जैसे ही सेव के बटन पर क्लिक करूंगा तो देखो यहां से पूरा डेटा उड़कर चला गया इस वाली सीट में, इस वाले टेबल में। देखो भाई, मैं आपको एक और एंट्री करके दिखाता हूं। यहां पर मैं सिंपली एक और एंट्री करता हूं, तो मैं यहां पर लिखता हूं देव। उसके बाद में नीचे आते हैं फोन नंबर में यहां पर लिखता हूं कुछ भी, आपका जो फोन नंबर भाई वो लिखना है। उसके बाद में ईमेल आईडी लिखनी है, तो ईमेल आईडी में देव लिखता हूं और एट वन टू थ्री करते हैं। मेल फीमेल सिलेक्ट करना है आपको यहां से, तो मैं मेल करता हूं। डिपार्टमेंट आपको सिलेक्ट करना है, तो मैं सिंपली यहां से कोई भी कर देता हूं। और एड्रेस आपको फिल करना है, तो एड्रेस में यहां पर I N D I A लिख देता हूं। ठीक है भाई, अभी मैं जैसे ही बाहर क्लिक करूंगा तो देखो ऑटोमेटिक हमारा जो सेव का बटन है वो यहां पर इनेबल हो गया। लेकिन भाई एक चीज देखो, अगर मैं नेम को यहां से कर देता हूं डिलीट, तो देखो ऑटोमेटिक जो हमारा सेव का बटन है वो यहां पर डिसेबल हो जाता है। ठीक है, तो यानी हमें यहां पर नाम लिखना ही लिखना है, तो मैं लिखता हूं देव, और अभी मैं बाहर क्लिक करूंगा तो देखो ऑटोमेटिक हमारा जो सेव का बटन है वो यहां पर इनेबल हो गया। तो जैसे ही मैं सेव के बटन पर क्लिक करूंगा तो पूरा डेटा उड़कर चला गया भाई सीट 2 में, जहां हमने टेबल बना रखी है। तो वीडियो काफी ज्यादा खतरनाक होने वाली है भाई, काफी ज्यादा यूज में आने वाली है भाई वीडियो, क्योंकि आप अगर कहीं भी data entry करते हो तो आपको ऑटोमेटिक अगर data entry करने का तरीका पता पड़ जाए, जैसे कि मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं, तो भाई एकदम मजा आ जाए। तो चलिए अभी करते हैं वीडियो स्टार्ट। छोटी सी वीडियो, आपको वीडियो complete देखनी है, वीडियो स्किप नहीं करनी है कहीं पर भी। अगर भाई स्किप कर दी ना वीडियो तो फिर मतलब रह जाएगा आपसे कुछ ना कुछ, सही बता रहा हूं। तो सिंपली यहां पर मैं excel ओपन करता हूं, बिल्कुल मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा भाई, बिल्कुल स्टार्टिंग से और एंड तक, जैसे मैंने बनाया हुआ था ना, बिल्कुल ऐसा कि ऐसा ही आप भी बना दोगे भाई, टेंशन मत लो, आपको वीडियो complete देखनी है। तो मैं सिंपली यहां से ब्लैंक वर्कबुक लेता हूं, तो मैं सिंपली इस पर करता हूं क्लिक। तो अभी करना क्या है भाई, आपको यहां पर सबसे पहले लिखना है नाम, ठीक है, यहां पर करते हैं एंट्री। तो सबसे पहले यहां पर लिखता हूं मैं E M P employ name.
स्पेस करता हूं और यहां पर मैं लगाता हूं कॉलन, ठीक है भाई। नीचे आते हैं, एक रो आपको छोड़ना है, ठीक है, बीच में एक रो छोड़ना है। फिर आपको नीचे लिखना है यहाँ पर फोन नंबर, स्पेस देता हूं और यहां पर मैं सिंपली कॉलन लगाता हूं, ठीक है। एक रो छोड़ना है, फिर आपको नीचे लिखना है जो भी कुछ आपको लिखना है भाई वो लिखना है। तो मैं यहां पर लिखता हूं ईमेल, स्पेस करके लिख देते हैं यहां पर आईडी, ठीक है भाई, ईमेल आईडी हो गई। यहां पर स्पेस करके कॉलन लगा देते हैं। फिर आपको इंटर करके नीचे आना है, एक रो छोड़नी है। उसके बाद में यहां पर लिखता हूं मैं जेंडर, स्पेस करके यहां पर मैं लगा देता हूं कॉलन, ठीक है भाई। अभी नीचे आना है, आपको इंटर करके एक रो फिर से छोड़नी है और यहां पर मैं लिखूंगा भाई इसका क्या डिपार्टमेंट है। फिर आपको इंटर करके एक रो छोड़कर नीचे आना है और यहां पर आपको लिखना है एड्रेस, ठीक है। तो इतनी एंट्री करने के बाद में आपको करना क्या है, आपको कॉलम पर डबल क्लिक करना है ताकि ये अच्छे से एडजस्ट हो जाए, ठीक है। अब भी करना क्या है भाई, आपको सिंपली आपको तीन यहां से कॉलम सेलेक्ट करने हैं ऐसे, ठीक है। तीन कॉलम सेलेक्ट कर लिए, फिर आपको कंट्रोल की दबानी है कीबोर्ड से। फिर आपको फोन नंबर का भी तीन कॉलम करने हैं, ईमेल आईडी के भी तीन कॉलम सेलेक्ट करने हैं, जेंडर के भी करने हैं, डिपार्टमेंट के भी करने हैं और एड्रेस के भी करने हैं, ठीक है भाई। और आपको एक नीचे और करना है, लेकिन वो मैं आपको बाद में बताऊंगा क्या करना है। तो अभी आपको करना है क्या है, आपको जाना है होम वाले टैब पे और आपको यहाँ से सिंपली मर्ज एंड सेंटर पर क्लिक करना है यहाँ पर और आपको मर्ज सेल कर देने हैं भाई, ठीक है। मर्ज सेल्स हो गए हमारे मर्ज सेल। अभी भाई करना है क्या है, अभी देखो, अभी सिंपली आपको कंट्रोल की दबानी है, इस पर क्लिक करना है, फिर आपको कंट्रोल की दबानी है, इस पर क्लिक करना है, इस पर करना है, इस पर, इस पर, इस पर और यहाँ पर भाई, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर और यहाँ पर और यहाँ पर, ठीक है भाई। सबको यहाँ पर सिलेक्ट करना है कंट्रोल की दबा के, ठीक है। होम टैब पे जाते हैं और फिर आपको यहाँ पर ऑल बॉर्डर लगा देना है भाई, ठीक है। ऑल बॉर्डर हो गया हमारा काम। इतना काम करने के बाद में अभी भाई आपको करना क्या है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको फिर से कंट्रोल की दबानी है और फिर आपको यहाँ पर इसको सिलेक्ट करना है, इसको सिलेक्ट करना है, कंट्रोल की दबा के रखनी है भाई कीबोर्ड से। फिर आपको इसको करना है, फिर इसको करना है भाई और फिर इसको कर लेना है, ठीक है। सबको कर लिया। फिर आपको होम टैब के अंदर जाना है और होम टैब के अंदर यहाँ पर आपको conditional formatting का एक ऑप्शन दिखेगा। सिंपली आपको इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद में आपको यहाँ पर दिखेगा हाईलाइट सेल रूल्स, तो आपको सिंपली इस पर आना है और नीचे आपको मोर रूल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना काम करने के बाद में आपको करना है क्या है भाई, यहां पर आपको सिलेक्ट करना है ब्लैंक्स, ठीक है। ब्लैंक सेलेक्ट करने के बाद में आपको फॉर्मेट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर आप क्या यहाँ से कलर देना चाहते हो वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो मैं फिल पर जाता हूँ, फिल पर जाना है आपको भी, तो मैं इस वाले को कर देता हूँ यहाँ से सिलेक्ट, ठीक है भाई, और ओके कर देते हैं और यहाँ से ओके फिर से कर देते हैं। तो देखो अभी मैं कहीं क्लिक कर रहा हूँ तो देखो ये इसका कलर हो गया भाई, ठीक है। अभी आपको करना है क्या है, आपको फिर से इस पर क्लिक करना है, फिर आपको कंट्रोल की दबानी है कीबोर्ड से, फिर आपको सबको सिलेक्ट कर लेना है फिर से भाई, ठीक है।
ये मैंने कर लिया सिलेक्ट। फिर आपको फिर से होम टैब के अंदर जाना है, आपको conditional formatting के अंदर जाना है, हाईलाइट सेल रूल्स के अंदर जाना है, आपको मोर रूल्स के अंदर जाना है। फिर आपको यहाँ पर क्या करना है भाई, यहाँ पर आपको कर लेना है नो ब्लैंक्स, ठीक है, सेलेक्ट। इसके बाद में आपको यहाँ पर फॉर्मेट के अंदर जाना है। फॉर्मेट में आने के बाद में भाई आपको यहाँ पर कर लेना है ये वाला सेलेक्ट, ठीक है भाई। ये करने के बाद आपको ओके करना है सिंपली, और आपको ओके कर देना है यहाँ से भी। हो गया काम। अभी मैं करता क्या हूं, अगर मैं यहाँ पर देखो आपको फिर से इस पर क्लिक करना है, आपको फिर कंट्रोल की दबानी कीबोर्ड से, आपको फिर इसको सबको यहाँ पर कर लेना है भाई सेलेक्ट, ठीक है। फिर से होम टैब के अंदर जाना है और सिंपली आपको इस वाले पर कर देना है क्लिक, ठीक है भाई। अभी मैं अगर यहाँ पर कोई एंट्री करता हूँ तो देखो अभी मैं यहाँ पर लिखता हूँ सिंपली कोई भी नेम लिख देता हूँ यहाँ पर मैं, ठीक है। आगे आते हैं और आगे सिंपली मैं यहाँ पर फोन नंबर लिखता हूँ। देखो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर ये ग्रीन हो गया है, तो फोन नंबर में मैं कोई भी लिख देता हूँ। अभी मैं आपको डेमो करके, मतलब डेमो नहीं बता रहा, अभी सेट कर रहे हैं, है ना। ईमेल आईडी में यहाँ पर मैं कुछ भी लिख देता हूँ। जेंडर में क्या करना है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। डिपार्टमेंट में अभी हमको लिस्ट बनानी है भाई, तो लिस्ट कैसे बनेगी, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और आपको होम टैब के अंदर नहीं जाना, आपको जाना है डेटा टैब के अंदर भाई। और यहाँ पर आपको डेटा validation का एक ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर एनी वैल्यू पर जाकर इसको कर देना है लिस्ट, और सिंपली आपको करना है इस पर क्लिक। और भी आपको भाई किस चीज़ की लिस्ट बनानी है वो चीज़ आपको यहाँ पर लिख देनी है। तो मैं सिंपली यहाँ पर लिखता हूँ मैनेजर, फिर आपको करना है कॉमा, और कॉमा करके आपको जितनी लिस्ट बनानी है आप यहाँ से बना सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक और करता हूँ लेबर, कॉमा करके यहाँ पर मैं एक और कर देता हूँ वर्कर, ठीक है भाई। इतना काम करने के बाद में सिंपली आपको ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो देखो यहाँ पर बटन ऐड हो चुका है, सिंपली इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर कोई भी आप कर सकते हो सेलेक्ट, ठीक है। ये एड्रेस है, एड्रेस में यहाँ पर लिख देता हूँ इंडिया, हो गया हमारा सेट। अभी देखो अभी क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आने के बाद में आपको एक formula लगाना है। क्या formula है, इक्वल करके इफ लिखना है आपको, ब्रैकेट करना है स्टार्ट, ठीक है। आपको ये वाला सेल है जो वो करना है सिलेक्ट, उसके बाद में आपको करना है इक्वल, फिर आपको डबल को स्टार्ट करना है, बंद करना है। इसका मतलब ये है कि अगर ये वाला सेल बराबर है खाली के तो क्या करना है, तो कुछ नहीं करना, कॉमा करके हमको ये सेल यहां से खाली छोड़ना है, ठीक है। कॉमा करके अगर ठीक है भाई, अगर खाली रहेगा तो खाली छोड़ना है, वरना तो क्या करे, वरना तो डबल कोस के अंदर यहाँ पर हमको पी करना है और यहाँ पर डबल कोस क्लोज करते हैं और फिर यहाँ पर ब्रैकेट बंद करके इंटर कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया पी। तो अभी इस पी का क्या फंडा भाई वो मैं आपको बताऊंगा, अभी आप खुद देख लेना। तो सिंपली करता क्या हूं, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं, डबल क्लिक, डबल क्लिक नहीं, मैं यहाँ से सिंपली कॉपी कर लेता हूं इस फॉर्मूले को, ठीक है। तो मैंने कंट्रोल सी से कॉपी कर लिया, तो मैं इंटर करता हूं और यहां पर आके इस फॉर्मूले को पेस्ट कर देता हूं कंट्रोल we से, ठीक है। अभी हमको थोड़ा एडिट करना है इसमें, ये वाला जो हमने सेल दिया था इसको यहाँ पर क्लियर करते हैं और इस वाले सेल को दे देते हैं, तो इंटर कर देते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर कंट्रोल वी करते हैं और फिर इस फॉर्मूले में एडिट करना है हमको, क्योंकि हमने जो ऊपर वाला सेल दिया है वो हमको क्लियर करके नीचे वाला सेल देना है, ये वाला, ठीक है भाई। अभी करते हैं इंटर, नीचे आते हैं, यहाँ पर हमको कोई फॉर्मूला नहीं लगाना भाई, यहाँ पर लगाना है तो कंट्रोल वी करेंगे, कंट्रोल वी के साथ यहाँ पर इसमें भी एडिट करेंगे फॉर्मूले में। तो यहाँ पर हमको करना है क्या, यहाँ पर हमको इसको करना है क्लियर और हमको ये वाला सेल देना है और फिर हमको करना है इंटर। फिर नीचे आना है, नीचे यहाँ पर भी हमको सेम करना है, कंट्रोल वी से पेस्ट करना है और यहाँ पर इसको कर देना है हमको क्लियर और इस वाले सेल को दे देना है और इंटर कर देना है। इतना काम करने के बाद में भाई अभी देखो करना क्या है, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, फिर आपको कंट्रोल की दबानी है कीबोर्ड से, आपको फिर इसको, इसको, इसको और भाई इसको, ठीक है, सबको करना है सिलेक्ट। फिर आपको होम टैब के अंदर जाना है और आपको यहाँ से जाना है ये जो आपके फॉन्ट वाला ऑप्शन है इसके अंदर, और यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना है भाई, यहाँ पर आपको एक फॉन्ट दिखेगा जिसका नाम है, देखो ये रहा विंगडिंग्स 2, ठीक है। सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो देखो यहाँ पर हो गया जो हमारा काम था, ठीक है। तो मैं यहाँ पर डबल क्लिक करता हूँ एक बार, ये हो गया सेट। अभी क्या काम करना है भाई, अभी आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है, फिर से आपको कंट्रोल के साथ सबको कर लेना है फिर से सिलेक्ट। आपको जाना है होम टैब के अंदर, फिर आपको conditional formatting के अंदर जाना है, हाईलाइट सेल रूल्स के अंदर जाना है भाई, मोर रूल्स के अंदर जाना है। तो आपको यहाँ पर देखिएगा सेल वैल्यू करके, तो आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर आपको कर देना है यहाँ पर नो ब्लैंक्स, और आपको यहाँ पर फॉर्मेट के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको दिखेगा फिल का ऑप्शन और आपको कर देना है ये वाला, ठीक है, और आपको कर देना है ओके, और आपको यहाँ से भी ओके कर देना है। तो देखो भाई हो गया काम सेट। अगर मैं यहाँ से किसी भी वैल्यू को कर देता हूँ डिलीट, तो देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक चला जा रहा है, और अगर मैं कोई भी वैल्यू यहाँ पर एंटर कर रहा हूँ, बाहर क्लिक कर रहा हूँ, तो देखो ऑटोमेटिक आ जा रहा है, ठीक है भाई। इतना काम हो गया। अभी रह गया हमारा जेंडर वाला, कि जेंडर में कैसे लगाएं वो रेडियो बटन होते हैं जो। तो देखो अभी करना है क्या है, आपको सिंपली जाना है developer ऑप्शन में, और भाई अगर आपके excel के अंदर developer ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको करना है क्या है, आपको किसी भी टैब को खोलना है, ठीक है। मैंने खोल लिया होम टैब, और आपको यहाँ पर आके राइट क्लिक करना है, फिर आपको कस्टमाइज दी रिबन पर क्लिक करना है, और फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा, कहाँ पर है मैं आपको दिखा देता हूँ, developer का ये रहा, ठीक है। आपको ये अनटिक मिलेगा, आपको सिंपली इस पर टिक करना है और आपको नीचे से ओके कर देना है, ठीक है भाई। आपको यहाँ पर developer ऑप्शन पर देखने को मिल जाएगा। तो अभी करना है क्या है, तो आपको सिंपली इस पर सिलेक्ट, अ, क्लिक करना है भाई, और आपको developer ऑप्शन पर जाना है, फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है इंसर्ट वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर आपको एक बटन दिखेगा ये वाला, ठीक है। तो सिंपली इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर आपको ये ड्रॉ कर देना है ऐसे।
ऐसे भाई, ठीक है, हो गया। अब भी करता क्या हूँ मैं, इसको थोड़ा बढ़ाता हूँ आगे को ऐसे, और मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और मैं इसको कर देता हूँ डिलीट, जो लिख रहा है ऑप्शन, ठीक है। तो मैंने कर दिया ये डिलीट ऑप्शन बटन टू लिख रहा है इसका नाम, तो मैं डिलीट कर दिया। अभी मैं इसको छोटा करता हूँ यहाँ से और इसे पकड़ के इसको कर देता हूँ अच्छे से सेट, ठीक है भाई। ये कर दिया मैंने यहाँ पर सेट, एक बार और अच्छे से कर देता हूँ मैं इसको, आ, ये हो गया सेट, ठीक है। अभी क्या काम करना है, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है, आपको यहाँ पर डबल क्लिक करना है भाई, और आपको यहाँ पर लिख देना है सबसे पहले मेल, फिर आपको स्पेस देना है और स्पेस आपको मेल के आगे भी देना पड़ेगा भाई, क्योंकि हमने बटन यहाँ पर लगाया है, तो स्पेस देते हैं इतना, इतना दे देते हैं, ठीक है। फिर आपको आगे आना है और आगे फिर आपको स्पेस देके यहाँ पर लिख देना है फीमेल, ठीक है भाई, फीमेल लिख दिया। अभी सिंपली बाहर क्लिक करना है, तो देखो यहाँ पर एक बटन लग चुका है। तो देखो भाई यहाँ पर हमको ये फॉर्मेटिंग नहीं करनी थी, हमने जेंडर पे कर दी है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम रिमूव कर सकते हैं। कैसे रिमूव करनी है, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, आपको सिलेक्ट करनी है सेल, उसके बाद में आपको होम टैब के अंदर जाना है, फिर आपको जाना है conditional formatting के अंदर, आपको हाईलाइट सेल रूल्स के अंदर जाना है, फिर आपको नीचे मोर रूल्स के अंदर जाना है, फिर आपको यहाँ पर क्या सिलेक्ट करना है भाई, आपको यहाँ पर करना है नो ब्लैंक्स, उसके बाद में आपको फॉर्मेट के अंदर जाना है और फिर आपको यहाँ पर व्हाइट यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है, फिर आपको ओके कर देना है और फिर यहाँ से भी आपको ओके कर देना है। तो देखो भाई यहाँ पर जो हमने फॉर्मेटिंग की थी वो यहाँ से हट चुकी है, ठीक है, इतना काम हो गया। अभी ये इस, ये बटन तो देखो यहाँ पर लग गया मेल के अंदर, लेकिन हमको फीमेल के यहाँ पर लगाना है। तो करना क्या है, सिंपली आपको कंट्रोल की दबानी है कीबोर्ड से और आपको इस बटन पर करना है क्लिक, ठीक है। फिर आपको ये पकड़ के कंट्रोल दबाना है कीबोर्ड से और फिर आपको क्लिक करना है माउस से और फिर आपको आगे आके ऐसे सेट कर देना है, ठीक है। फिर आप एरो की से इसको सेट कर सकते हो अपने हिसाब से, तो मैंने ये कर दिया यहाँ पर और देखो हो गया सेट, ठीक है। इस पर क्लिक करता हूँ ये हो गया, इस पर क्लिक करता हूँ ये हो गया। अभी इसको थोड़ा और एडजस्ट करते हैं, तो मैं सिंपली कंट्रोल क्लिक करता हूँ कीबोर्ड से और इसको थोड़ा और एडजस्ट कर देता हूँ अच्छे से, ये हो गया सेट, ठीक है भाई। अभी थोड़ा सही लग रहा है। तो देखो अभी करना क्या है, आपको फिर से कंट्रोल की दबानी कीबोर्ड से, आपको क्लिक करना है इस पर। फिर आपको करना है क्या है, फिर आपको इसको पकड़ के आगे तक कर देना है जहां तक आपका मेल है। इससे होगा क्या भाई, इससे ये होगा कि अगर मैं यहाँ पर मेल पर लेके जाऊंगा अपने कर्सर को तो यहाँ से भी मैं इसको सिलेक्ट कर पाऊंगा, ठीक है। ये इतना काम कर दिया। फिर आपको सिंपली ऐसा ही इस पर करना है, कंट्रोल की दबानी है और फिर आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और फिर आपको इसको पकड़कर ऐसे आगे तक कर देना है फीमेल तक। मैं इसको और आगे तक कर देता हूँ, यहाँ तक कर देता हूँ, ठीक है। बाहर क्लिक करता हूँ, कोई दिक्कत नहीं भाई, हो गया सेट। देखो अभी मैं यहाँ पर क्लिक करूंगा, हो गया फीमेल सेलेक्ट, मैं इस पर क्लिक करूंगा, हो गया मेल सेलेक्ट। तो देखो भाई अभी हमारा ज़्यादा काम हो चुका है कंप्लीट। अभी बात रह गई यहाँ पर सेव बटन लगाने की। तो भाई सेव बटन कैसे लगाना है, देखो सिंपली आपको करना है क्या है, यहाँ पर मैं यहाँ पर मैं लिखता हूँ सेव। तो आपको यहाँ पर तीन कॉलम सेलेक्ट करने हैं, वो मैं बाद में करूँगा।
और मैं यहाँ पर लिखता हूँ सबसे पहले सेव। हो गया काम। अभी क्या काम करना है भाई, आपको सिंपली इसको करना है सिलेक्ट, फिर आपको होम टैब के अंदर जाना है और फिर आपको यहाँ पर करके मर्ज सेल कर देना है और इसको कर देना है सेंटर। ठीक है भाई, हो गया काम। तो अभी हम यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर आपको इक्वल लिखना है, फिर आपको ये वाला सेल करना है सेलेक्ट, फिर आपको नीचे इंटर प्रेस करना है भाई, फिर आपको यहाँ पर इक्वल लगाना है, फिर आपको ये वाला करना है सेल सेलेक्ट, फिर आपको इंटर करना है, फिर आपको यहाँ पर इक्वल लगाना है, फिर आपको ये वाला सेल करना है सेलेक्ट, फिर आपको इंटर दबाना है। तो अभी बात आती है भाई इसको कैसे सेलेक्ट करें, है ना। तो इसको सेलेक्ट करना है कैसे भाई, आपको सिंपली कंट्रोल की दबानी है और यहाँ पर आपको माउस से राइट जो आपकी की है वो प्रेस करनी है, ठीक है। तो सिंपली मैं राइट की प्रेस करता हूँ, आपको कंट्रोल की नहीं दबानी है, आप वैसे भी दबा सकते हो, है ना, राइट की माउस से। तो यहाँ पर फॉर्मेट कंट्रोल के अंदर जाते हैं भाई, फॉर्मेट कंट्रोल के अंदर आपको यहाँ पर क्लिक करना है और फिर आपको ये वाला सेल दे देना है या कोई भी आप सेल दे सकते हो। तो मान चलिए मैं दे देता हूँ इस वाले सेल को, ठीक है, ये वाला सेल दे दिया और मैं सिंपली यहाँ पर ओके कर देता हूँ, ठीक है भाई। तो अभी देखो अगर मैं यहाँ से मेल कर रहा हूँ तो वन आ रहा है और अगर मैं यहाँ से फीमेल क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर टू आ रहा है, ठीक है भाई। तो मैंने यहाँ पर मेल कर दिया अभी। तो अभी हमको करना है ये वाला सिलेक्ट। देखो अभी हमने ऊपर सभी को सिलेक्ट कर लिया, अभी ये वा-, ये वाला रह गया। तो सिंपली मैं करता क्या हूँ, यहाँ पर मैं लगाता हूँ इक्वल। अभी मैं करता क्या हूँ भाई, यहाँ पर मैं करता हूँ इफ. तो मैंने किया इफ, ब्रैकेट मैंने किया स्टार्ट, इफ ये वाला जो सेल है, ठीक है, इसमें क्या है इक्वल करके अगर इसमें है वन, मैंने लिखा वन, तो करना क्या है, तो यहाँ पर ब्रैकेट में हम लिखेंगे मेल, क्योंकि वन पे मेल आ रहा है, ठीक है, तो एम ए एल ई, ठीक है, यहाँ पर डबल क्लोज करेंगे, क्लोज करेंगे कॉमा, वरना तो क्या आ जाए, वरना तो यहाँ पर आ जाए फीमेल। तो डबल को स्टार्ट किया और यहाँ पर लिख दिया female, F E M A L E, ठीक है भाई। यहाँ पर डबल क्लोज करेंगे क्लोज और यहाँ पर ब्रैकेट भी कर देंगे क्लोज और सिंपली इंटर प्रेस कर देंगे। तो देखो मेल आ गया ऑटोमेटिक। और अगर मैं यहाँ से फीमेल को सिलेक्ट करूंगा तो देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक चेंज हो रहा भाई। अभी देखो भाई वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक गुजारिश है आपसे, मैं जितनी मेहनत करता हूँ भाई वीडियोस बनाने के लिए, तो यार आप उसको बस एक लाइक they दीजिए, मेरी मेहनत को बस एक लाइक they दीजिए। और अगर सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए भाई, बस इतना ही है। अभी देखो भाई हमने ये ऊपर वाले जो जितने भी यहाँ पर रो थी वो सभी कर लिए सिलेक्ट, ठीक है, यहाँ पर हमने इंटर कर दिए। अभी सिंपली यहाँ पर आना है हमको और यहाँ पर आपको इक्वल लिखना है और फिर इक्वल लिखने के बाद में आपको ये मैनेजर वाला करना है यहाँ पर सिलेक्ट और फिर आपको इंटर करना है, फिर आपको नीचे आना है, नीचे आपको यहाँ पर इक्वल लिखना है, फिर आपको ये वाला करना है सिलेक्ट और फिर आपको इंटर कर देना है। अभी क्या काम करते हैं, अभी लगाते हैं हम काउंट ए वाला फॉर्मूला। तो इस फॉर्मूले को हम लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है। तो इक्वल करते हैं, यहाँ पर लिखते हैं काउंट और ए, ठीक है, ब्रैकेट करेंगे स्टार्ट। तो अभी करना है क्या भाई आपको, यहाँ पर आपको सिंपली इस वाले सेल को करना है सिलेक्ट, कॉमा करना है, इस वाले को करना है, कॉमा करना है, फिर आपको इसको करना है, कॉमा करना है, फिर इसको हम नहीं कर सकते तो अभी हम सिंपली यहाँ पर करेंगे फीमेल वाले पर, ठीक है। फिर आपको कॉमा करना है भाई, फिर आपको यहाँ मैनेजर कर सकते हो या फिर आप यहाँ से भी कर सकते हो, तो मैं इसको कर लेता हूँ। कॉमा करना है, फिर अभी आपको ये वाला करना है सिलेक्ट, और फिर आपको यहाँ पर ब्रैकेट करना है क्लोज और इंटर कर देना है, ठीक है। अभी देखो भाई एक कमाल दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ से इसको कर देता हूँ डिलीट तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया पाँच और यहाँ पर हो गया जीरो, ठीक है। और अगर मैं कोई भी एंट्री करूंगा तो देखो यहाँ पर ऑटोमेटिक छः हो गया और यहाँ पर हो गया जो हमने लिखा है, ठीक है भाई। काउंट formula क्या यूज में आता है भाई, ये हमको काउंट करके बताता है कि आपने जो सेल सेलेक्ट किए हैं उनमें से कितनी सेल में डेटा आपने इंटर किया हुआ है, है ना। अगर मैं यहाँ से इसको यहाँ पर डिलीट कर रहा हूँ तो यहाँ पर ऑटोमेटिक पाँच आ रहा है, ठीक है भाई। इतना काम कर दिया। अभी देखो करना है क्या है, अभी हमको सिंपली जो हमने बटन है हमारा इसको करना है फॉर्मेट अच्छे से। अभी सेव वाले बटन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है, सेल पर। अभी तो भाई सेल ही है, तो अभी आपको होम टैब के अंदर जाना है। उससे भी पहले आपको एक काम करना है भाई, आपको यहाँ पर डबल क्लिक करना है और आपको एक जो हमारा फॉर्मूला है ये करना है कॉपी। तो कंट्रोल सी से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है, इंटर करता हूँ। अभी देखो इस, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको होम टैब के अंदर जाना है। अभी अभी conditional formatting के अंदर जाना है, आपको हाईलाइट सेल्स रूल्स के अंदर जाना है भाई, और यहाँ पर आपको मोर रूल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको भाई करना है क्या, यहाँ पर आपको चूज करना है use a formula to determine which cells to format, ठीक है। तो सिंपली आपको इसको करना है सिलेक्ट, फिर आपको नीचे क्लिक करना है और फिर आपने जो कॉपी किया था फॉर्मूले को उसको करना है पेस्ट कंट्रोल we से, ठीक है। इतना काम करने के बाद में आपको यहाँ पर लिखना है इक्वल और यहाँ पर आपको लिख देना है सिक्स। सिक्स बाई क्यों लिखना है, क्योंकि हमारे जो यहाँ पर data entry के जितने भी यहाँ पर कॉलम है, जितनी भी रो है, तो वो टोटल सिक्स है भाई। देखो थ्री और थ्री सिक्स है ना, तो इसको करना है हमको सिक्स। अभी अभी करना है क्या है, फिर आपको फॉर्मेट के अंदर जाना है। तो इसका मतलब भाई मैं आपको बता दूं, एक बार क्लियर कर दूं, इसका मतलब ये है कि अगर हमारा जो ये फॉर्मूला है अगर वो बराबर है सिक्स के, मतलब अगर सिक्स आता है तो क्या करना है, तो हमको यहाँ पर लिख देना है, मतलब सिलेक्ट करना है ये वाला, ठीक है, ग्रीन। तो ये ग्रीन हो जाए अगर वो टोटल सिक्स है तो। तो बस हो गया काम, ओके करते हैं और इसको भी ओके करते हैं, तो देखो ऑटोमेटिक हो गया ग्रीन, ठीक है। अगर मैं यहाँ से किसी को करूंगा डिलीट तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर ये चला गया है ना। तो मैं और यहाँ पर एंट्री करता हूँ और मैं बाहर क्लिक करता हूँ तो देखो ऑटोमेटिक ग्रीन हो गया। अभी सिंपली आपको यहाँ पर करना है क्लिक और यहाँ पर आपको इसको कर लेना है सिलेक्ट पूरी रो को, ठीक है। फिर आपको कंट्रोल X करना है और फिर आपको नीचे आना है, ठीक है। नीचे आके हम इसको यहाँ पर कर देते हैं पेस्ट, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर मैं इंटर करता हूँ तो यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा, ठीक है।
इतना काम करने के बाद में भाई अभी करना है क्या है, तो आपको सिंपली इस पर करना है क्लिक, और इस पर क्लिक करने के बाद में अभी आपको भाई करना है क्या है, आपको जाना है, आपको यहाँ पर कॉपी करना है सबसे पहले ये, तो कंट्रोल सी से कॉपी करता हूँ। फिर आपको होम टैब के अंदर जाना है, फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा पेस्ट वाला, तो आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा लिंक्ड पिक्चर, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद में अभी आपको करना है क्या भाई, अभी आपको इसको पकड़ना है अपने माउस से और आपको ऊपर लेके आना है, ठीक है। तो मैं पकड़ता हूँ और ऊपर लेके आता हूँ। तो अभी आप जहाँ इसको रखना चाहिए वहाँ आप रख सकते हो भाई, तो मैं इसको रखता हूँ यहाँ पर, ठीक है। हो गया काम। इतना काम करने के बाद में अभी देखो भाई, अभी आपको करना है क्या है, अभी गेम चेंजर वाली बात भाई अब है। देखो एक चीज बताता हूं मैं आपको, सबसे पहले तो आपको होम टैब ओपन करना है और फिर आपको क्लिप बोर्ड का जो ऑप्शन है उस पर यहाँ पर एक ऑप्शन से देखेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है भाई। इस पर क्लिक करने के बाद में आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। मैं आपको सबसे पहले इस पर क्लियर कर देता हूँ, क्लियर ऑल। तो इस पर क्लिक करना है, फिर आपको कंट्रोल करना है सी, कॉपी करना है, फिर आपको नीचे आना है, कंट्रोल फिर से सी करना है, इस पर आना है कंट्रोल सी, इस पर आना है कंट्रोल सी, इस पर आना है फिर कंट्रोल सी, इस पर आना है कंट्रोल सी, ठीक है भाई। इतना काम करने के बाद में आपको नई सीट लेनी है यहाँ से, और नई सीट आप यहाँ से जूम करता हूँ थोड़ा, आपको यहाँ पर पेस्ट ऑल का ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको इस पर कर देना है क्लिक। इतना काम करने के बाद में आपको ये क्लोज कर देना है, फिर आपको ये कंट्रोल सी करना है भाई, ठीक है। मैं एक बार इसको बढ़ा लेता हूँ और मैं अभी कंट्रोल सी करता हूँ और आपको यहाँ पर क्लिक कर कर अपना राइट क्लिक करना माउस से, और यहाँ पर पेस्ट स्पेशल का एक ऑप्शन दिखेगा, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर ट्रांसपोज पर टिक लगाना है और फिर आपको ओके कर देना है मेरे भाई। तो देखो ये हो गया सेट, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इनको कर देता हूँ मैं डिलीट। तो अभी आपको ये सिलेक्ट करना है ऊपर वाले कॉलम और आपको डबल क्लिक कर देना है तो एडजस्ट हो जाएगा। और फिर मैं इसको करता हूँ सिलेक्ट, होम टैब के अंदर जाता हूँ, थोड़े इसको फॉर्मेटिंग लगाते हैं। यहाँ पर हो गया ये बोल्ड हो गया, थोड़े बड़े हो गए, और यहाँ पर फिर मैं बॉर्डर लगा देता हूँ ऑल बॉर्डर, ठीक है भाई। अभी सही हो गया काम। तो अभी मैं करता क्या हूँ, थोड़ा और बढ़ा देता हूँ इनको अच्छे से, ताकि अच्छा सा लगे यार, थोड़ा अच्छा लगना चाहिए, है ना। तो देखो अब ये हो गया सेट। अभी क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है और फिर आपको क्लिक करके नीचे आना है और आपको करीबन इतना कर लेना है सिलेक्ट, ठीक है। इतना सिलेक्ट करने के बाद में आपको कीबोर्ड से दबाना है कंट्रोल टी, तो ये टेबल फॉर्मेट में आ जाएगा। कंट्रोल टी दबाने के बाद में आपको यहाँ पर करना है माई टेबल हैज हेडर्स, तो आपको इसको टिक करना है और ओके कर देना है, ठीक है भाई। फिर आपको डिजाइन का एक ऑप्शन दिख जाएगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में भाई आपको यहाँ पर बैंडेड रोज का एक ऑप्शन दिखेगा, इस पर टिक होगा तो आपको ये अनटिक करना है और फिर आपको यहाँ पर आना है और यहाँ पर आपको क्लिक करना है और फिर मैं यहाँ पर कोई सिंपल सा लगा देता हूँ फॉर्मेट, ठीक है, इसको लगा देते हैं। और अभी देखो भाई, ठीक है, हो गया सेट। अभी आपको सीट वन पर आना है और सीट वन पर आने के बाद आपको यहाँ पर प्लस सी, मतलब जो प्लस का ऑप्शन है सीट का, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। हमको यहाँ पर एक और सीट की जरूरत पड़ेगी भाई, तो मैं जूम करता हूँ थोड़ा, अभी सही है। सीट वन पर आते हैं, तो अभी देखो भाई असली जो गेम है ना वो अभी देखना आप। तो अभी करना क्या है, अभी सिंपली आपको करना है इस पर क्लिक, थोड़ा समझना भाई, इस पर क्लिक करना है आपको, लेकिन उससे पहले आपको करना है क्या है, आपको व्यू टैब के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको मैक्रोज के सिस्टम पर जाना है, मतलब मैक्रोज के ऑप्शन पर। फिर आपको रिकॉर्ड मैक्रो के ऑप्शन पर क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आपको नेम दे देना है कुछ भी, तो मैं यहाँ पर ट्रिपल जेड दे देता हूँ, ठीक है, ट्रिपल जेड हो गया, ओके करता हूँ। अभी हमारा जो मैक्रो है उसने रिकॉर्डिंग कर दी स्टार्ट। अभी करना है क्या भाई, अभी गेम हो गया स्टार्ट। तो यहाँ पर आपको करना है ये सिलेक्ट, ठीक है, कंट्रोल सी करना है, कंट्रोल सी कॉपी, आपको सीट इस पर आना है जो हमने ब्लैंक सीट ली थी। फिर आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। फिर अभी आपको करना है क्या है, आपको राइट क्लिक करना माउस से, फिर आपको पेस्ट स्पेशल के ऑप्शन पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको वैल्यूज के ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपको ट्रांसपोज के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। दो कर दिए सिलेक्ट, ओके कर देना है, हो गया। फिर आपको कॉपी करना है कंट्रोल सी, यही जो हमने पेस्ट किया है फिर से कंट्रोल सी करना है। फिर आपको अपने टेबल के अंदर आना है जो हमारी टेबल है। फिर सिंपली मैं करता क्या हूँ, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप भी आपको कुछ नहीं करना है। अभी देखो होम टैब के अंदर जाना है, यहाँ पर क्लिक करके, ठीक है, आपको यहाँ पर इंसर्ट के ऑप्शन पर जाना है और फिर आपको इंसर्ट कॉपीड सेल्स के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इतना काम हो गया। अभी रुको भाई, अभी खत्म नहीं हुआ। फिर आपको सीट वन के ऑप्शन पर जाना है भाई और फिर आपको करना है क्या है, आपको इस पर करना है क्लिक, फिर कंट्रोल दबाना है और फिर इस पर, इस पर, इस पर और इस पर, ठीक है, सबको कर देना है सिलेक्ट। फिर आपको दबाना है कीबोर्ड से डिलीट। डिलीट दबाने के बाद में फिर आपको करना है इस पर क्लिक, ठीक है, पहली वाले जो हमारी data entry के लिए जो हमने बनाया कॉलम। फिर अभी आप करना है क्या है, फिर आपको व्यू के ऑप्शन पर जाना है और फिर आपको मैक्रोज के ऑप्शन पर जाकर स्टॉप रिकॉर्डिंग कर देना है। हो गया भाई काम खत्म। अभी देखो पर रुको, अभी जो हमारा सेव वाला बटन है वो अभी सेट नहीं हुआ भाई। अभी वो सेट होगा कैसे मैं आपको दिखाता हूँ। तो इस पर आपको क्लिक करना है और फिर आपको इसको राइट क्लिक करना है, ठीक है, राइट क्लिक करना है। फिर आपको यहाँ पर करना है असाइन मैक्रो। असाइन मैक्रो करने के बाद में हमने यहाँ पर बनाया था ट्रिपल जेड, ये रहा, ठीक है भाई, ट्रिपल जेड बनाया था। इस पर आपको क्लिक करना है और फिर आपको ओके कर देना है, ठीक है भाई, ओके कर दिया।
अभी देखो आपको कंट्रोल दबाना है और फिर आपको इस पर क्लिक करना है, फिर आपको यहाँ पर फॉर्मेट का ऑप्शन दिखेगा टैब, तो आपको इस पर क्लिक करना है भाई। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप जो चाहो वो यहाँ पर लगा सकते हो, तो मैं यहाँ पर इसको कर देता हूँ, ठीक है। फिर आपको यहाँ पर पिक्चर इफेक्ट दिखेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और फिर प्रीसेट के अंदर जाकर आपको कर देना है इसको सेलेक्ट, ठीक है भाई। हो गया काम। अभी देखो अभी आपको करना है क्या है, अभी आपको यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ उधर साइड ताकि ये अच्छे से, अच्छे से दिख पाए, है ना हमको। तो इसको करता हूँ मैं यहाँ से क्लिक और ऐसे कर देता हूँ आगे तक, ठीक है। और कर देता हूँ ताकि थोड़ा सही सा लगे भाई। ये हो गया सेट, ये हो गया सेट। इतना काम करने के बाद में अभी भाई करना है क्या है, आपको व्यू के ऑप्शन पर जाना है। व्यू के ऑप्शन पर जाने के बाद आपको ग्रेड लाइंस को हटा देना है, हेडिंग्स को भी हटा देना है। हेडिंग्स को अभी नहीं हटाते, अभी एक काम करते हैं, कंट्रोल दबाना है आपको कीबोर्ड से और फिर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। मतलब अभी नहीं करना, पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है, फिर आपको कंट्रोल दबाना है, फिर आपको इस पर क्लिक करना है, इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करना है, ठीक है। फिर आपको ये एडजस्ट करना है भाई ताकि इसका स्पेस जो थोड़ा कम हो जाए, ठीक है। अभी देखो भाई मस्त लग रहा है ना, एक नंबर। अभी रुको, अभी आपको व्यू के अंदर जाना है और फिर आपको यहाँ से हेडिंग्स को भी हटा देना है और फिर अभी देखो भाई एक नंबर लग रहा है, है ना। अभी हम करते हैं एंट्री। तो सबसे पहले हम यहाँ पर लिखते हैं एम्प्लॉय नेम, नीचे आते हैं फोन नंबर लिखते हैं। फोन नंबर भी यहाँ पर मैं लिखता हूँ नंबर 88180। नीचे आते हैं यहाँ पर लिखते हैं ईमेल आईडी 23। आगे आते हैं मेल फीमेल पूछ रहा है तो यहाँ पर हम करते हैं मेल सेलेक्ट। आगे आते हैं यहाँ पर पूछ रहा है डिपार्टमेंट, तो यहाँ पर हमने लिस्ट बनाई हुई है तो सिंपली इस पर क्लिक करते हैं, इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से पूछ रहा है एड्रेस, एड्रेस में आपको जो लिखना है भाई वो यहाँ पर लिख दिया। अभी मैं बाहर क्लिक करूंगा तो देखो ऑटोमेटिक यहाँ पर हो गया हमारा बटन एकदम रेडी, ठीक है। तो सिंपली मैं करता हूँ इस पर क्लिक और भाई हो गया जादू, हो गया भाई। देखो अभी चलते हैं इस वाली सीट पर और देखो यहाँ पर, देखो यहाँ पर ये हमारा जो डेटा था वो यहाँ पर आ चुका है। और आप चाहो ये हमारा पहले वाला डेटा है तो सिंपली मैं इसको कर देता हूँ डिलीट। तो देखो भाई अभी मैं आपको एक और एंट्री करके दिखाता हूँ। तो सीट वन पर चलते हैं, यहाँ पर मैं नेम लिखता हूँ कोई भी, तो आपका नाम बताओ भाई, क्या नाम है, सुनाई नहीं दे रहा भाई, चलो जो भी है <laughs> भाई मैं कमेंट कर देना, ठीक है। यहाँ पर मैंने नाम लिख दिया, फ़ोन नंबर लिखना है तो फ़ोन नंबर मैंने ये लिख दिया भाई। आगे आते हैं, यहाँ पर लिखना है हैं, जेंडर पूछ रहा है, जेंडर में आपको जो लिखना है आप यहाँ से कर सकते हो सेलेक्ट। डिपार्टमेंट में आपको जो करना है वो आप यहाँ से कर सकते हो। फिर करना है आपको फिर जैसे ही आप देखो, आप डायरेक्ट भी इस पर क्लिक कर सकते हो, सेव पर आपको सभी फिल करना पहले, फिर आप सेव पर क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिक हमारा जो डेटा वो पहुंच जाएगा। तो अभी देखो मैंने बाहर क्लिक किया, इनेबल हो गया बटन, तो मैं सिंपली क्लिक करता हूं और हो गया भाई जादू। देखो सीट टू पर चलते हैं और देखो भाई यहाँ पर एंट्री हो चुकी है। तो यार ये ऑटोमेटिक एंट्री है, बस आपको यहाँ पर एंट्री करते जाना है, फटाफट फटाफट सेव करते जाना है और यहाँ पर आपकी ऑटोमेटिक एंट्री होती चले जाएगी। तो यार ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल है अगर आप data entry कहीं पर भी करते हो। अगर आप इसको यूज़ करोगे तो एक नंबर मतलब कि मज़ा ही आ जाएगा, सही बता रहा हूँ। तो भाई ऐसे आप कर सकते हो automatic data entry. कैसी लगी वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना भाई, काफ़ी मेहनत लगती है ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। तो बस नीचे कमेंट करो अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो, तो मैं उस पर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा भाई। तो मिलते हैं आने वाली वीडियो में, और मिलेंगे तब जब आप सब्सक्राइब करोगे चैनल को। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर दबा देना, ताकि मैं जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ कोई भी data entry से रिलेटेड या फिर excel के किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, तो आपको वो वीडियो सबसे पहले मिल जाए और आप उसे सबसे पहले देख सको। तो मिलते हैं आने वाली वीडियो में, बाय।